हेलो दोस्तो वेलकम टू माई चानल टैक कियास के दोस्तो आज मैं आपको बताऊंगी कि सैमसिंग लेक्सियस 21 FE 5G में आप बैकप और रिस्टोर कैसे कर सकते हैं तो चलिए दोस्तो बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तो इसके लिए सबसे पहले आपको फोन की सेटिंग्स में चले जाना है सेटिंग्स में जाने के बाद आपको यहां पे ऑप्शन मिलेगी आप यहां पे देख सकते हैं एकाउंटस और बैकप की आपको यहां पे क्लिक करना है उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आप दो तरीके से बैक अप करेट कर सकते हैं पहला है Samsung Cloud और दूसरा है Google Drive आप इन दोनों में से किसी भी तरीके से बैक अप कर सकते हैं चलिए हम यहाँ पे Samsung Cloud से कर लेते हैं बैक अप डाटा पे क्लिक करेंगे और यहाँ से अपने Samsung अकाउंट से लोग इन कर लेना है जैसे कि मैंने पहले से ही किया हुआ है और दोस्तों आपको यहाँ पे जिस भी आपका डाटा बैक अप करना है आपको सिंपली उसे यहाँ से ओन कर देना है चलिए मैं यहाँ पे Call Locks का कर लेती हूँ यह मैंने Call Locks को यहाँ से ओन किया और आपको यहाँ पे नीचे Option मिलेगे Backup Now की आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है Use Mobile Data तो यहाँ पे Backup Create होना शुरू हो जाएगा आप देख सकते है कि Backup जो है वो Create हो रहा है तो दोस्तो Backup जो है Complete हो चुका है आपको यहाँ पे नीचे Done की Option मिलेगी आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है और दोस्तो डाटा को रीस्टोर करने के लिए आपको यहाँ पे Restore Data पे क्लिक करना है और यहाँ पे अपने इमेल से verify कर लेना है यहाँ पे click करेंगे और यहाँ पे आपको जिस्ती app का data restore करना है आपको simply से select कर लेना है and then आपको यहाँ पे नीचे option मिलेगी restore की आपको यहाँ पे click करना है तो आपका जो data वो restore हो जाएगा